कहा जाता था कि नई सरकार के आने के बाद देश में अच्छे दिन आएंगे लिकिन क्या वास्तम में ऐसा हो रहा है अंतागड ब्लॉक मुख्याले से महज 3 किलो मिटर दूर जेतानवा गाउ नदी पर पुल निर्मान की मांग पिछले 70 वर्षों से हो रही है पीडी गुजर रही है लेकिन नदी में पुल बनना एक सपना सा है चुनाव के वक्त पुल नहीं तो वोट नहीं कि कोशिशें कई बार ग्रामिनों द्वारा की गई है नेताओं ने मीठे मेठे आश्वासनों से वोट तो पालिये हैं लेकिन फिर भी पुल नहीं बन पाया है जहां ग्रामिनों को अपनी जान जोकी में डाल कर नदी पार कर ब्लोक मुख्याले सरकारी और नीजी कारे के लिए जाना पड़ता है जेतानवा गाम नदी पर पुल निर्मान ना होने से बरसात में 5-6 गाउं का संपर्थ तूट जाता है जहां बच्चों को अपनी शिक्षा ग्रहन करने के लिए अपनी जान जोके में डालने पड़ती है पुल निर्मान की मांग को लेकर ग्रामिनों ने बताया जब हम बच्चे थे तम हमारे माता पिता से सुना करते थे कि पुल का निर्मान होना है लेकिन हम तो बुढ़े हो गई मगर पुल का निर्मान नहीं हुआ चुनाव आते ही जनप्रतिनीदी का आना जाना शुरू हो जाता है वोट मांगते हैं और कहते हैं सरकार बनने दीजिए पहले पुल निर्मान का कारे होगा सरकार बदल गई मगर हमारे गाम की समस्या वही की वही रही आश्वासन तो बहुत मिले मगर पुल निर्मान का कार्य शुरू नहीं हुआ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए